नहीं यह काफी अच्छी पहल है और आप लोग सब लोग को पता है कि जब से हम लोग साथ आये हैं मानने मुखमंत्री नितीज जी और राष्टे जनता दल हम लोगों महागरबंधन हुआ तब से हम लोगों का प्रयास था कि जादा से जादा दलों को हम लोग जोडने का प्र की बात करने हैं और सब लोग जानते हैं कि मुद्दा क्या है तो अपनी बात जो लोग है वो सब लोग रखी गए और सही माइने में अगर देखा जाए तो विपक्ष में लोग सवाल पुठाते हैं कौन क्या है नहीं है लेकिन कोई इससे इंकार नहीं कर सकता चाहे प्रशाश्तिक मामले में और राजितिक मामले में जो अनुभवी जो रहा है मोडे जी से काफी ज्यादा रहा है तो विपक्ष में ऐसे कोई नेता आपको नहीं मिलेगा जो मेडिया द्वारा जो निर्मित किया गया हो विपक्ष में ऐसे नेता हैं जो सीधे जनता से सनवाद लोग करते हैं तो हमको लगता है कि बैठक जो है काफी fruitful रहेगा और सब जो हैं अपनी बात को रखेंगे क्या नेती होगी क्या जंडा होगा क्या मुद्दे होंगे और वाकTC में ये कोई चुनां जो है कि से एक वेक्ति विशेष का चुनां नहीं है यह देश की जनता का चुनांव है और देश की जनता जो है चाहती है कि मुद्दे पे चुना हूँ, आज देश की जनता गरीबी, पेडोजगारी, महंगाई, इस तरह की चीजों से लोग जो है परिशान है, किसान की अलग समझ से आए हैं, मजदूर की अलग समझ से आए हैं, और सारे मुद्दो को ले करके देश की जनता चाहती है कि कि जो लोग टक्रार कराते हैं समाज में जहर बहुते हैं नफरत की राज़िती करते हैं कि हमारी देश की यही कुप सुरुटी की डाइवर्सिटी सब लोग अलग हैं लेकिन फिर भी हम सब एक हैं मिल करके रहते तब यह देश महान कहला तो उसको ले करके जो सब लोग हम लोग अपनी बात को जो है बैठक में रखेंगे सब दल के लोग हान और सबको अपना मौका मिलेगा अपनी बात को रखेंगे तो कहीं ने कहीं सुत्रधार जो है यह कह सकते हैं कि लालू जी और आप इसके लिए आगे बढ़े थे तो आज जब यह अंतिम पे आप ल सब्सक्राइब करें और जब अपने वोट का विखराव क्यों करें और जब NDA थी तो NDA पता है कितने दलों का गड़ बंदन था तो क्या वो किसी के डर से इतने लोगों के साथ साथ मिल करके NDA बनाये थे तो यह बैकार की बाता है एष सही मुद्द किया है कि आज जिस हेसाब से तानाशाही देश में चल रही है आग यो कि अगोशीट इमेर्जिंसी इस प्रकार से लागु है ऐसके क्या शेन नेता है प्रशाशन के दिस्टिकोंस icourne से राजितिक तो अगर वो बाते अगर देखा जाए तो किसी का हम लोग भै किसी बात का डर नहीं है और हम लोग चाहते हैं देश का सन्विधान लोक तंत्र बचे और जिस प्रकार से देश का इतिहास को बदलने में यह लोग लगे हुए हैं सब लोग जान रहे हैं नाम बदल देते हैं फ़लना चीज का चाहे कोई इंसिटीशन्स हो या कोई शहर हो या कोई स्कीम हो अब बदल के क्या फाइदा हो रहे हैं इसको बता दे दो हजार का नोट लाते हैं फिर बंद कर देते हैं अदोनों में जो है मार्शास्टो क्या लात सारे डिपेंट आइजी कि लोग हैं इनकोसना requirements जो कि अर्फ का है सब लोग सन्विधान में विश्वास करने वाले लोग है लोग तंतर में विश्वास करने वाले लोग और सब लोग चाहते है कि मुद्द पिर बात होनी चाहिए और यह जितने लोग कुछ है मीडिया द्वारा दिर्वित नेता है लेकिन जो लोगों की बैठक हो रहे है वो सीधे लोग जो हैं जनता से सनवाद करने वाले लोग आपको डर नहीं लग रहा है कि जिस तरह किया अपने निश्यक्रिभ लिया है बिहार से आप लोगों ने लिया है तो आगे इसके सबस्क्राइब . सामती नहीं बना पा रहे हैं तो अभी तो पहला बैठेक है लोग बैठेंगे और जैसे हमने पहले भी कहा कि कई अनुभवी नेता विपक्ष में लोग हैं चाहे मोदी जी आप administration के मामले में बात के जाएं आप समाजिक रूप में बात कीजिए या राजितिक रूप से politically बात कीजिए अब बताइए हैं की नहीं सब्सक्राइब जाधा तर लोग मोदी जी से जादा मोदी जी ठीक है आए हैं अपना वो भी अपना कर रहे हैं जो करना है उनको लेकिन यह तो साफ दिख रहा है कि देश को कितना नुक्सान हो रहा है कि वर आरे से सके जिन्डे पर लोग चल रहे हैं